6072 उतरी में भी सम्विधान बचाव रैली में शामिल हुए ग्रामीर यूपी के मउ में जल सत्याग रहे को मजबूर ग्रामीर घागरा नदी के कटाव से खेद गाउं को बचाने की मांग सुनवाई ना होने पर सामूहिक जल समाधी की चेतावने हर्याना में खुद सरकार ने खबूला की धान खरीद में हुई गडबडी जाच में 1207 राइस मिल्स में पाई गई धान की कमी सरकार ने राइस मिल्स को नोटिस जारी कर मांगा जवाब और डेश भर में लोडी और पोंगल की धूम राश्रुपती और प्रधान मंत्री ने दी बधाई घर और बाजार हुए गुलजार मुलेचन में सबसे पहले बात CAA आना NRC की CAA नागरिक्ता संशोधन कानून हो NRC हो या फिर NPR देश के लगभग हर शहर में प्रधर्शन हो रहे हैं और लंबे वक्त से हो रहे हैं सरकार का कहना है कि लोग भ्रम में हैं कानून के बारे में लोगों को सही जानकारी नहीं है ऐसे में हमने ये जानने की कोशिश की कि देश के गाउं और कजबे के लोग इस कानून और पूरे विवाद पर क्या समझते हैं और क्या कहते हैं देश भर में CA, NRC और NPR को लेकर आंदोलन चल रहे हैं सब के अपने पक्ष हैं लेकिन अब हम आए हैं दिल्ली से कुछी किलोमीटर की दूरी पर जेवर के गाउं में ये जानने कि क्या वाकई में लोगों को इस कानून के बारे में इस पूरे मुद्दे के बारे में जानकारी है और जानकारी है तो वो किस तरह की है और लोग इस पूरे मामले को कैसे देखते हैं, कैसे समझते हैं कि पस इतना ही हमारी समझ में आ रहा है कि ये गवर्मेंट ने जिसने भी जैसे भी किया है ये एक हिंदू मुसलिम बना दिया इसको बाकी और ये कुछ नहीं नजरा रहा है अमिस्ताय जी तो संसर्व में खड़े होके कहते हैं कि हम एले वलाएंगे सी ए उसके बाल में नर्सी लाएंगे और हमारे प्रधान मंतिय जी कहते हैं रामजीला मैदान से कि नर्सी पर तो कोई बाती नहीं हुई है तो कौन जूटा है कौन सच्चा है राजनीती तो ये आपर वारण है चुटा के लिए और इसके बाया इन लागे हैं तो बहुत नहीं है किसान पारदे लिए तो बहुत पां decisive बालत के लिए दोव्ह करो ले जिसके भायजानी उससे द्यान भाकताने के लिए जींज्य पेरोकार नहीं है लोग भूल गया है किसान का कोई प्रवत नहीं अब बूल गए इनों कितने नीचे चलिए विद्धिक घ्रवाई लोगन अनुसरा का हा बात कर रहे हैं इससे बीर बित्तक एट किसन ब chilly दूनी को कैसे कर देंगे ये दोगुनी कैसे कर देंगे डीजल के दाम देखो 70 रुपे लीटर हो गए खेत की बुबाई है जुताई है वो महगी हो गई नागरिक्ता सिंशोधन कानून और NRC और NPR को लेकर जो तमाम विवात चलता है तमाम डिबेट चल रही है आप लोगों को इसके कितनी है क्या करें लोग बाग कभी जी एस्टी कभी नौट बंदी सरकार तो वहता है यह कोई थोड़ी एक बताओ तो मेंगाई पर कोई किसी चीज पर काबू करा नहीं पबलिक के काम आने वाली चीज बिजली के बिल महगा होना ये होना वो होना बागी किसी चीज पर अब यह अपनी मर्ज शलाई एसी तो दो बार एसी कर दिया थे नौट बंदी में कर दो इनोंने इतने पड़े लिखे दो है नहीं पर यह पूरे हिंदुस्तान में हला है तो मुसलमानों से प्रूब मंगा जाएगा सबूत मंगा जाएगा तो आप यहां की सन सतासी गी उन अब प्रूब तो आधर काड़ हम पर यह पेचान पत्रें और प्रूब तहने नहीं तो इस में पूरे हिंदुस्तान में भ्रहम फैल रहा है तो इस मुसलमानों को नादरिता उद्यानी पड़ा ही पहचान तो हम कहां से देंगे बताईए सरकार यह कहती है कि हम जाएंगे स पूरें इस मुसलमां पूर्यव परीयर्मानोंuğ में लोगों में भीया ही पूरई जानकारीं ना हो लेकिन एक बात दैए हिलोग इस बात कोजरूर समझ रहें कि सरकार ने कम से कम CA के मुद्दे पर उन तमाम मुद्दों को पीछे छोड़ दिया है जो आम लोगों के लिए आम जन्ता के लिए बहज जरूरी थे चाहे वो अर्थिवस्था की बात हो चाहे रोजगार की या खेती किसाने की जी वर से कैमरा परसन अजाज के साथ शेशांग पाठक सुराज एक्स्प्रेस और CANRC को लेकर सीता राम यचूरी भी कुछ कह रहे हैं आए उनको सुनते अज़िए उनको सुनते यहांगो जोग निए उनको सुनते चाहे रहांמה था luckो डिए भीज़ की एग स्वेर्भाष्ट की तानन 013 मिलेजिए में आले वरा बहा रहे ह Aíं और beeख जिंग बाता की जा Doncs अभीजमर्य का धिन आपको दिखाई किस तरह से जो किसान हैं ग्रामिंग छेत्रों में उनकी क्या राय है CAA और NRC को लेकर और इसी तरह अब हम आपको दिखाते हैं 36 गड के धमतरी की तस्वीरें यहां भी ग्रामिंग और स्थानिय निवासियों ने नागरिक्ता कानून और NRC के खिलाफ सम्विधान बचाओ रैली निकाली इसके साथ ही अंजुमन इसलामिया कमिटी की अगुवाई में एक सभा भी बुलाई गई जिसमें CPM नेता संजय पराते समेत कई नेता शामिल हुए इन सभी ने CAA और NRC को सम्विधान और देश के खिलाफ बताया तो इस पूरी खबर पर और ज्यादा बाचीत करते हैं हमारे साथ हनान मौला जी जोड़ गए हैं हनान मौला जी स्वागत है आपका किसान बुलेटिन में आर्थिक मंदी बेरोजगारी और खेती किसानी की जो बदहाल तस्वीर है उस पर से ध्यान भटकाने की कोशिश ज्यादा तर ग्रामीन जो हैं मजदूर और किसान उनकी यही राए आप क्या कहेंगे तो हम सुरू से बोल रहा है बीजेपी सरकार जब से आया जनता का जो ममला है आज किसान मौजदूर जासारा भारत जनरल स्टाइक किया ग्रामीन भारत बंद किया अपना जो तकलीफ है उसके लिए उसके खिलाब किया आज सरकार इस से धैन हटाने के लिए कभी शाम दुनिया इंदुस्तार में 45 साल में सबसे ज़्यादा बेरजगारी गाओं में मानरेगा नहीं है गामीन खित्मोजदूर मर रहा है पुका तो यह जो परिश्टिती है इस से धैन हटाने के लिए इस सब नया नया साजिस कर रहा है इस सरकार स्रेप जनता को गुम्रा करना हनानवला साब एक तो यह बात हो गई कि ध्यान भटकाने की कोशिश और दूसरी तरफ यह भी का जा रहा है कि इसकी सबसे ज्यादा जो गाज है नर्सी की वो देश के गरीब आदिवासी महिलाएं मजदूरों और किसानों पर गिरेगी यह किस तरह से उन पर असर डालेगा और कहां वो कामकाज अपनी खेती किसानी को देखेंगे या फिर इससे जुड़े दस्तावेजों को जुटाएंगे अब आप नहीं है आपको मैं तो बोलता है मोदी पहले उसका बाप का जनौस्थन कहां है उसको डॉकुमेंट देखाओ देखाओ पहले तो बात कहां से लोग जोगार करेगा गाओं में किसान के अलो हनान मुला साब क्या आप हमें सुन सकते हैं लगता है उनसे हमारा संपक तूट गया है एक बार फिर से उनसे संपक साधने की कोशिश करेंगे फिलहाल ये दो तस्वीरे हमने आपके सामने पेश की एक जेवर की जो की उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नॉइडा की तरफ और दूसरा धमतरी से जहां किसान और ग्रामीड, मजदूर, महिलाएं, आदिवासी ये सब CAA और NRC को लेकर काफी परिशान है और उनका कहना है कि किस तरह से समविधान की जो पूरी सन्रचना है उस पर ये अटाक है किस तरह से धर्म के आधार पर मुस्लिम्स को देश से बाहर करने की एक कोशिश और उसके बाद ये तमाम मुद्दे हैं जब देश आर्थिक मंदी के दौर से गुजर रहा है तो CAA और NRC का आना कितना जरूरी है क्योंकि और भी मुद्दे हैं जिन पर ध्यान देने की जरूरत है हमारे साथ हनान मौला जी एक बार फिर से जुर गए है अनान जी ये बताए कि कहा जा रहा है कि NPR भी लाया जाएगा National Population Registry और वो पहला कदम बताया जा रहा है NRC के लिए अगर ये होता है तो इसमें किस तरह की दिक्कते आएंगी और ये भी बोला जा रहा है कि NPR के लिए जो information दी जाएगी उसका NRC के लिए सत्यापन करना जरूरी होगा तो ऐसे में किस तरह की मुश्किले सामने खडी होगी हम जो देखा है हमारा देश में जो केतियार मजदूर है ग्राविन लोग है जो जिसका घर नहीं है रास्ता की बाजू मेरे जोबड़ी बना के रहते हैं जो माइगरेंट, राज्यों के were slay.. राज्यों जोंसे और बटककते राएते है.. यह लोग कहां से उसभर रक oficial को ठाइगे? मोधी पहले उसका बाप का जनम आंस्थान का डॉकोमेंट देखाओ.. देखना पहले, उसका बाप का नाम जनूम का शर्टिविएट मंगने का, जो बचारा रोज आपना रोटी रोजी के लिए परिशान है, यह सब जो आ रहा है यह लोग को तो गरीब को परिशान करेगा, गरीब तो पागल का तरह घुम रहा है, और माइनोरीटी गरीब आपना मुस्किल में है, दलित कहां से लाएगा उसका बाप, दादा का सारे परिशाए, आपना रोटी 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 करेगा, जो जन गरना और लोगों की जो संख्या, गिनिती, इन सब की बाते हो रही हैं, लेकिन जो किसान हैं, जिस तरह की लाबकारी, योजनाओं से वो वन्च मुस्कित रह जाते हैं, क्योंकि प्रॉपर डेटा नहीं है, क्या आपको नहीं लगता कि उस तरफ ध्यान देने की ज़रूरत है, अगर डेटा जुटाने की बात है तो? कभी आदार कार्ट बनाओ, कभी रेशन कार्ट बनाओ, कभी भूटार कार्ट बनाओ, बार बार तो सब तत्थो दिया गया है, कितना बार तत्थो मांगेगा गरीब लोगों से? जी अना जी, बहुत बहुत शुक्रिया जनकारी के लिए. जनकारों का कहना है कि प्याज समेट सबजियों के दाम बढ़ने से खाद्य महंगाईदर में इजाफा आया है, वही प्याज समेट सभी फसलों को उगाने वाले किसान भी कम दाम मिलने से लगातार जूज रहे हैं. RBI का लक्षय रहता है कि खुद्रा महंगाईदर चार से छे फीजदी के दाएरे में रहे, यानि दिसंबर में खुद्रा महंगाईदर ने RBI के लक्षय को पार कर दिया है. कि खुद्रा में वक्त एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक के उस पार खेती किसानी से जूड़ी कुछ और एहम ख़बरें आप देखते रहे है किसान भुलिट. चलो इतिहास के कुछ पन्ने पलड़ते हैं, चलो उस दौर में कुछ दूर चलते हैं, हो बात कौलियर की या हो कहानी मुम्तास की, बेगम नवाब की जलकियां या हो बात काली ताच की, हर तरफ पसरा यहां इतिहास है, यूँ ही नहीं कहते सभी, मध्य प्रदेश तो कुछ खास है, वक्त के निशान. ब्रेक के बाद आपका स्वागत है, आप देख रहे हैं किसान भुलिट. हर्याना की खटर सरकार लगाता, धान खरीद में हुए घोटाले से इंकार करती रही, लेकिन जांच में जो बात सामने आई, उससे पता चलता है कि सरकार की इस लापरवाही का खाम्याजा, किसानों को उठाना पड़ा है. वही जानकारों का मानना है कि इस घोटाले में अभी और भी पड़ते हैं और सरकार मामले के तूल पकड़े जाने पर राइस मिलर्स पर कारवाई कर महज खाना पूर्ती कर रही है. देखिए ये रिपोर्ट. जो अकाउंट करना था, वो था 64.40 लाख टन, 14.4 सुन्य लाख टन जिरी हमें तीन सकल में मिल सकता था. एक जीरी के सकल में मिलर के कंपाउंड में, दो चावल के सकल में मिल के कंपाउंड में, तिसरा चावल के सकल में जो FCI को मिलर ने इस दोरान दे दिया है जाच के लिए सरकार ने 300 टीमें बनाई थी जिसमें राज की 1304 चावल मिलों में जाच की और पाया की 1207 राइस मिलों में गरबड़ी की गई कई मिलों में तो 50 टन तक धान कम मिला अब खाद विभाग ने मिलों को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है इन सभी मिलों को एक सोकल नोटिस जारी कर रहा हूँ मैंने फाइल पर यह आदेश दे दिया है कि वो हमें बताएंगे एक कि किस कारण से यह सटेज उनके यहां पाया गया और क्यूं ना उनके खिलाब जो सिभिल लाइबिलिटी है उनका और जो क्रिमिनल लाइबिलिटी है उसके लिए उनके खिलाब कारवाई की गया है एक चीस्त तैय है जो सभी मिल के खिलाब होगा कि उन मिलों में वो जीरी पहुंचाने के लिए हमारा जो खर्चा हुआ था वो सारा खर्चा को हम जरूर उनसे इंट्रेस्ट समेत रिकवर करेंगे उसके अलावा और क्या पैन ले जाने वाले ट्रकों में जीपियस लगवाने की बात कह रही हो लेकिन इस सर्टर्किता अगर पहले बढ़ती जाती तो किसानों को यू नुकसान नहीं उठाना पड़ता चंडिगर से इश अठाकुर के साथ वीर रपोर्ट सुराज एक्सप्रेस और इस बीच आपको यह भी बता दें कि खादे मंत्राले ने राजियों से अनाज खरीद के आंक्डे मांगे हैं अनाज खरीद की निग्रानी और योजना से किसानों को हुए लाब के लिए मंत्राले ने किसानों के नाम और खरीदे गए पैसों का ब्यौरा मांगा है खादे मंत्राले के मुताबिक इसके तहट 14 राजियों के 361 जिले से लगादार अपडेट्स मिल रहे हैं जिसके मुताबिक खरीफ सीजन में सरकार ने MSP पर 3 करोड 8 लाख टन धान खरीद की इसके लिए 80,000 करोड रुपे से ज्यादा का भुपतान भी किया इससे 50 लाख किसा के खाते में डाले जाने का दावा कर रहे हैं और जो हर्याना में जिस तरह से सरकार ने खुझ से कबूला है कि जो घान की खरीद हुई प्रोक्योर्मेंट उसमें कुछ गडबड़ी हुई उस पर और ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ राकेश सिंग बेंस जी हमारे प्रभारी हैं भारतिय किसान यूनियन हर्याना के और इस पूरे मामले पर RTI दायर कर चुके हैं और बारी की से इस पर अपनी नजर बनाये हुए हैं राकेश जी स्वागत है आपका किसान बुलिटिन में सरकार ने अब तो खुद ही मान लिया है कि इसमें धान प्रोक्योर हर्याना में हुआ है यह बड़े गोटाले को ड़कने के लिए चोटा गोटाला प्रोल दिया गया है गृता अपके समझ में कितना बड़ा गोटाला है और कौन है इसके पीछे इसकी थोड़ी तफसील से जानकारी दें किस तरह से आप कह रहे हैं कि यह सुन्योजित धंग से हुआ देखिए एक यदि मैं इसको कहूं कि फिल्मी स्टाइल में गोटाला किया गया तो यह कहना अनुचित नहीं होगा क्योंकि आपको मैं पूरी डिटेल इसकी दो तो दो मिंट मेरे को लगेंगे 26 नो को हर्याना की मंडियों में धान खरीद की प्रकिलिया सुरू कर दी गई और किसानों को खरीद जो है चब्दी को खोल दी गई और 27 तरीक को जो है मंडियों में खरीद शुरू हो चुकी 27 नो जो जार उन्नी को और ठीक दो दिन बाद 29 को उशेतर की कुछ राइस मिलों में चापे बढ़ते हैं जान खरीद की जाच को देकर और इसके बाद जो है 30 तरीक को टोटली हर्यां को बंद करवा दिया जाता है कि हम मंडियों में खरीद नहीं करें इसके जो है किसान सरकों पर आगए और स्टीशी दिविड़ती दिखी जी उसके बाद जो है एक तरीक को जी बोलिए जी राकेश जी थोड़ा समय की कमी है जो मुद्दा है में वो फिर क्या कहां गड़बड़ी हुई किस तरह से इसको अमली जामा पहना आया गया इस पूरी कारवाई को आपका कहना है कि जो राइस मिलर्स हैं उन पर नकेल कसी जा रहे है मगर मामला मंडी से शुरू होता है और वहाँ पर ध्यान देने की जरूरत है और जो खरीद एजंसी हैं उन पर क्वेस्चन करने की जरूरत है जानकारी के लिए तो जिस तरह से धानली हुई है उस पर उनका कहना है कि जो मंडी है और जो खरीद एजंसी हैं उनको भी इस दायरे में लाना चाहिए क्वेस्चन करना चाहिए ना की खाली राइस मिलास को जैसे कि हमने रिपोर्ट में देखा जो खादे विभाग है वो नकेल कस रहा है राइस मिलास पर पर परते अंगली खबर की ओड़ सरकारे गाउं की जो तस्वीर दिखाती हैं वह काफी उजली और रंगीन होती हैं ले कितरप्रदेश के मौजले के बिंटोलिया गाउं में घागरा नदी से साल दर साल होता तीवर कटान का खत्रा अब पूरे गाउं की जल समाधी तक पहुँच किया है आलम यह है कि सरकार की नींद तोड़ने लिए लोगों को जल सत्यागरह करना पड़ रहा है हमारे तीन चार गाउं कट गया और पहले से हम लोग बता हो इनकी सोचना के देते थे चला गया हम लोग कोई सुनवाई नहीं हुआ कि हां बचेगा यह पालुई क्रभाएगा कि नहीं खेती भी गिर गया और खाने की भी हम लोग के भूखे मरते हैं सरकार च़ह मोदी हो खों चाहे जोगी हो खों हमने का उनसे इह निरोदन बाटे कि हम अनके ठोकर गिरा आके हमने गाउं बस बचा दाूं नहीं है, गाउं वालों का कहना है कि अगर सरकार और प्रशासरन ने अब भी ध्यान नहीं दिया तो पूरा का पूरा गाउं जल समाधी ले लेगा, इसके लावा इनके पास कोई और रास्ता नहीं बचा है बल्कुर जान देने के लिए तयार है इसमें कमी नहीं है, अगर सरकार जानती है कि जूठे लोग फर्माते हैं तो जूठ हम लोग नहीं फर्माते हैं, हम लोग बिलकुर जान देने के लिए तयार है इस से सरकार की नीन तूटेगी ये सुस्ती ये अभी साफ नहीं है इलाके के अधिकारी भी यहां हमेशा की दरहे आश्वासन दे कर चले गए और ठोकर बनाने का प्रस्ताव सरकार के पास भेजने की बात भी कही गई है गाउं को लेकर सरकारें तमाम दावे करती हैं लेकिन जब हकीकट सामने आती है तो सरकार की ये गुलावी दावे धूआ होने लगते हैं और गाउं को खुद को बचाने की लडाई यू लड़नी पड़ती है उत्तरप्रदेश के माउसे रविंदर सैनी के साथ बीर रपोर्ट सुराजक स्ट्रेस देश्मर में लोडी और पोंगल की धूम है राश्ट्रपती रामनात कोविंद और प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी ने इस मौके पर लोगों को बधाई दी मकर सकरांती से एक दिन पहले धूमदाम से लोडी मनाई जाती है यह पर पंजाब और हर्याना के प्रमुक्त्यहारों में से एक है माननेता है कि लोडी के दिन साल की सब से लंबी अंतिम रात होती है और अगले दिन से धीरे-धीरे दिन भडने लगता है नई फसल की तयारी से पहले लोडी के बहाने जश्र मनाया जाता है और वहीं दक्षिन भारत के प्रमुक्तिहारों में से एक की तयारी से इन दिनों बाजारों में खूब रौनक है। पोंगल में सर्दियों की फसल को काटा जाता है और आप देख सकते हैं कि किस तरह से लोग इस्तियोहार को खूब जीजान से मना रहे हैं और उसका लुथव उठा रहे हैं। पारंपरिक पकवान उनको बना रहे हैं और टेस्ट कर रहे हैं। और इसी के साथ आपको इस्तियोहार की बहुत बहुत बढ़ायां। इस बुलिटिन में फिलहा लेतना ही देश विदेश की ताजा तरीन खबरों के लिए आप बने रहे हैं। स्वराज एक्सप्रेस के साथ मुझे दीजे जाज़त नमस्कार।